नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग जनरल अवेयरनेस पार्ट डिस्कस कर रहे थे RRB NTPC exam के लिए, जिसमें कि हम लोग एनवायरनमेंट बेसिक सब्जेक्ट को डिस्कस कर रहे थे। तो ये जो है आपका CBT-1 और CBT-2 दोनों के लिए काम आएगा, क्योंकि जो सिलेबस आपका कॉमन है दोनों के लिए। और इसके पहले देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए environment basics का, तो हमने इसका अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको जो है लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ जाके आप लोग सारे वीडियो को देख सकते हैं जो भी अभी हमने अभी तक इसके बनाए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो पिछले क्लास में मैंने आपको इम्पोर्टेंट जो मेजर समिट्स और कॉन्फ्रेंस हुए थे एनवायरनमेंट से रिलेटेड, तो वो चीज़ हमने डिस्कस किया हुआ था। तो आज जो है हम लोग waste management चैप्टर को हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि आपका ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपका एनवायरनमेंट का लास्ट पार्ट आपका होगा। और इसके बाद जो है हम लोग फिर न्यू सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि आपका कंप्यूटर हो सकता है या फिर जो और हिस्ट्री होगा तो वो हम लोग स्टार्ट करेंगे। और ये पीडीएफ जो है तो इसका हमने ऑलरेडी बना दिया है लिंक, तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं इसको। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ जाकर आप लोग इसको बाई कर सकते हैं। वेस्ट जो आपका दिया हुआ है पूरा एनवायरनमेंट का जितने भी लेक्चर्स हमने आपको कवर कराए हुए हैं। तो देखिए waste management में सिंपली आपको इसमें स्टडी करना है कि जो वेस्ट होते हैं, जो वेस्ट जनरेट होती है हमारे हाउस होल्ड में या फिर और भी जो कचड़े रहते हैं इधर इधर उधर जो फेंके हुए रहते हैं, तो उसको जो है किस तरीके से हम मैनेज करें, उसका मैनेजमेंट किया जाना चाहिए। तो ये सारा चीज़ इसके अंदर में स्टडी की जाती है। तो इसमें यही आपका है कि वेस्ट को हम डिस्पोज किस तरीके से करेंगे हम लोग। तो इसमें वो सारे एक्टिविटीज़ या फिर जो एक्शन जो रिक्वायर्ड होते हैं ताकि हम वेस्ट को उनका जो शुरुआती होती है, यानी कि जो इंसेप्शन होती है कि जहाँ से वो ओरिजिनेट होते हैं और वहाँ से लेकर फाइनल डिस्पोजल तक, तो इसमें जो भी एक्टिविटीज़ या एक्शन जो लिए जाते हैं, तो ये सारा चीज़ जो है waste management के अंदर में आपका आता है। तो इनमें देखिए ये सारे चीज़ आपके होते हैं, इंक्लूडेड होते हैं, जैसे वेस्ट को उनको कलेक्ट करना, इसके बाद उनको ट्रांसपोर्ट करना, और फिर उसमें से जैसे कुछ ऐसे कचरे रहते हैं कि जिनका ट्रीटमेंट किया जाता है और फिर बाद में उनको डिस्पोज किया जाता है उन वेस्टों का। अब यहाँ पे देखिए इसके साथ में जैसे वेस्ट को डिस्पोज तो हमने कर दिया, लेकिन इसको फिर बाद में जो है मॉनिटरिंग भी करनी पड़ती है और साथ साथ में इनका रेगुलेशन भी करनी पड़ती है। तो ये सारे चीज़ आते हैं आपके waste management प्रोसेस के अंदर में। ऐसा नहीं है कि एक बार हमने कचड़े को उठा दिया और इसको हमने जैसे ट्रांसपोर्ट करके कहीं पे रख दिया तो वो फाइनल ख़त्म काम हो गया, नहीं, उस पर मॉनिटरिंग भी करनी होती है, क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे केमिकल्स होते हैं जो ENVIRONMENT को नुकसान पहुंचाते रहते हैं। तो देखिए जो वेस्ट रहते हैं तो ये आपका किसी भी फॉर्मेट में हो सकते हैं, जैसे कुछ सॉलिड वेस्ट होते हैं, कुछ लिक्विड वेस्ट भी हो सकता है और कुछ गैसेस फॉर्म में भी आपके हो सकते हैं। तो ये जो है इनका अलग-अलग टाइप होते हैं। तो इनका जो मेथड होता है डिस्पोजल का, तो सभी की अलग-अलग होती है और उनका मैनेजमेंट करने का जो तरीका भी होती है तो वो अलग होती है। सब एक जैसा नहीं होता है कि जैसे कि कोई भी गार्बेज आया तो उसको हमने रख दिया लैंड, मतलब कहीं पे जैसे लैंड फिल किया जाता है तो वहाँ पे कचड़े को एक जगह लैंड में भर दिया जाता है तो वो आपका है, ऐसा नहीं। बहुत सारे ऐसे होते हैं कि उनके लिए अलग क्राइटेरिया होती है डिस्पोजल करने की। तो waste management आपका इसमें यही सब डील करता है आपका कि जैसे जितने भी टाइप्स ऑफ जो वेस्ट होते हैं आपके, तो इसमें देखिए जो वेस्ट आपके रहेंगे तो वो कहीं से भी सोर्स इसको ओरिजिनेट हो सकते हैं, जैसे इंडस्ट्रियल का हो गया बायोलॉजिकल हो गया या फिर जो हाउस होल्ड जो हम लोग यूज़ करते हैं, जो भी कंज्यूम करते हैं गुड्स को, तो वहाँ से भी जो है वेस्ट निकल सकते हैं। तो वेस्ट देखिए ऐसे कुछ होते हैं आपका कि जो कि वेस्ट ऐसे कुछ होते हैं कि जिनको डिग्रेड नहीं किया जा सकता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, तो उनको हम लोग बोलते हैं बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। तो इस कुछ तरह के ऐसे वेस्ट आपके जो रहते हैं, मतलब कि इनको डिकम्पोजिशन करना मुश्किल होता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, तो इनके लिए कुछ अलग तरीके अपनाई जाती है। तो यहाँ पे हम लोग जो है नॉन बायोडिग्रेडेबल जो वेस्ट आपको होता है, इसके एग्जांपल की बात करें तो इसमें आपका पॉलीथीन हो गया, बैग्स हो गया, स्क्रैप मेटल हो गया और ग्लास के जो बॉटल्स होते हैं, तो ये सारी चीज़ इसके अंदर में इंक्लूडेड आपके रहते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे जो मेजरली जो फोकस हम करेंगे वो होता है आपका सॉलिड वेस्ट का, that is municipal solid waste का। क्योंकि देखिए जो सबसे ज़्यादा जो कचड़े जो होती है, जो उत्पन्न होती है, तो वो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट का, उन्हीं के द्वारा जो मैनेजमेंट करनी होती है, तो सबसे ज़्यादा हेक्टिक टास्क इन्हीं के ऊपर में रहती है। तो मेनली हम लोग यहाँ पे उसी को फोकस करते हुए स्टडी करेंगे, that is municipal solid waste का, जो कि एक बल्क वेस्ट जनरेट किया जाता है। और ये वेस्ट जो आपके रहते हैं तो ये हाउस होल्ड से जनरेट किया जाते हैं या फिर इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ होते हैं या फिर जो कमर्शियल एक्टिविटी होती है, तो उनके द्वारा ये सारे वेस्ट जनरेट की जाती है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ मेथड को डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो वेस्ट होता है तो उसको हम लोग डिस्पोज किए कर सकते हैं या फिर डिस्पोजिशन का क्या-क्या तरीके हैं, जो मेथड होते हैं जो कि इनको प्रॉपरली किया जा सकता है। तो जो मोस्ट कॉमनली जो मेथड जो यूज़ किया जाता है waste management का, तो इसमें आपका पहला है दैट इज़ लैंडफिल्स का, दूसरा आपका इंसिनरेशन का, ये इसको कंबशन प्रोसेस बोलते हैं हम लोग, तीसरा है कंपोस्टिंग का, चौथा आपका है that is waste to energy, यानी कि इसमें हम एनर्जी को रिकवर करते हैं। फिर इसके बाद आपका पांचवा है रिकवरी और रिसाइकलिंग का, और उसके बाद फिर छठा आपका है कि जो सबसे बेस्ट आपका है दैट इज़ अवॉइडेंस का, यानी कि वेस्ट को हम मिनिमाइज करें, उसका हम ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि ज़्यादा वेस्ट जनरेट ही ना करें। तो अब इसमें हम लोग यहाँ पे एक एक करके जो है स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले देखिए आपका यहाँ पे लैंड फिल है। तो लैंड फिल में इसमें क्या होता है यहाँ पे कि इसमें जो वेस्ट रहते हैं तो सिंपली इसमें रहता है कि, कि कहीं भी एक ऐसा लोकेशन को चूज़ किया जाता है कि जो कि लैंड मतलब वहाँ पे फर्टाइल एरिया ना हो या फिर वो बहुत ही दूर हो शहरी से, शहरी इलाकों से, तो वहाँ पे जो है सारे वेस्ट को एक बार इकट्ठा करके और उसमें बरी कर देना। वहाँ पे मान लीजिए लैंड जो रहता है एक जगह रहता है तो वहाँ पे सबको बरी कर देते हैं, वहाँ पे मतलब कि जो लैंड के दरमियान वो सबको रख दी जाती है। तो लैंड जो देखिए जो लैंड फिल आपका रहता है तो ये तो मान लीजिए कि एक तरीके से सबसे सस्ता तो होता है ये कि इसमें कोई ज़्यादा एनर्जी या फिर जो है और ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत तो नहीं पड़ती है, लेकिन इनसे बहुत समस्याएँ होती है जैसे एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन का, तो ये ENVIRONMENT को जो है सीवियरली अफेक्ट करती है। तो इस तरीके से तो ये जो लैंडफिल का जो तरीका आपका है तो ये फैटल भी साबित हो सकते हैं जो ह्यूमन्स है या फिर जो एनिमल्स है उनका लाइफ के लिए। तो ये जैसे एक तरीका आपका है भले ही यानी कि वेस्ट को मैनेज करने के लिए, लेकिन इनसे ENVIRONMENT को बहुत ज़्यादा जो है क्षति होती है। तो ये उतना ज़्यादा बेस्ट प्रैक्टिस नहीं है waste management करने का।
फिर वहीं देखिए दूसरा आपका इसमें इंसिनरेशन का और या फिर इसको हम लोग कंबशन प्रोसेस भी बोलते हैं हम लोग। तो ये भी आपका एक टाइप का डिस्पोजल मेथड है कि जिसमें कि जो वेस्ट जो रहते हैं, जो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट जो कलेक्ट किया जाता है म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा, तो सिंपली इसको देखिए उनको बर्निंग किया जाता है और एक बहुत ही हाई टेम्परेचर पे एक मान लीजिए कोई फर्नेस रहेगा उसमें सारे जो वेस्ट रहते हैं तो उनको उसमें डाल दिया जाता है और सिंपली उसको बर्न किया जाता है ताकि उनको जो है हम लोग किसी दूसरे रेसिड्यू में कन्वर्ट कर दें, जैसे रेसिड्यू हो गया, फिर कोई मान लीजिए राख होता है उसमें कन्वर्ट कर देना, या फिर जो गैसेस प्रोडक्ट होता है उसमें कन्वर्ट कर देना, वो जो सॉलिड जो भी वेस्ट होते हैं इनमें। तो इसमें देखिए ये बिगेस्ट एडवांटेज इस प्रोसेस का ये होता है कि इसमें जो वॉल्यूम रहती है सॉलिड वेस्ट का, तो इसमें लगभग जो है ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट जो है ओरिजिनल वॉल्यूम से ये कम हो जाती है। तो इस तरीके से जो स्पेस जो रिक्वायरमेंट होती है आपकी लैंडफिल्स में तो उसको ये कम कर देती है। तो इस तरीके से जो स्ट्रेस होता है लैंडफिल में कि मतलब कि जो जो एरिया ये कवर करता है तो वो हम लोग बर्निंग करके इंसिनरेशन करके कम कर दिए जा सकते हैं up to twenty to thirty percent तक की। हाउएवर ये भी आपका कोई जो है बेस्ट प्रैक्टिस नहीं है इंसिनरेशन का या फिर कंबशन का, क्योंकि इससे जो है मतलब कि जो अगर बर्निंग करेंगे तो उनसे भी बहुत ही हार्मफुल गैस रिलीज होते हैं। फिर अगला देखिए जो मेथड आपका वो है कंपोस्टिंग का। तो ये आपका सबसे इजी और नेचुरल बायोडिग्रेडेशन प्रोसेस आपका है कि जिसमें कि जो ऑर्गेनिक जो वेस्ट रहते हैं इसमें, तो वो जो है मतलब कि जो भी गार्डन प्लांट्स हो गए या फिर जो और भी जो प्लांट रहते हैं प्लांट के रिमेन्स या फिर जो गार्डन के अलावा जितने भी कचड़े जो रहते हैं, मान लीजिए पत्ते हो गए या फिर और भी जो रहते हैं, तो उनको उनको जो है हम लोग सिंपली एक मान लीजिए कि एक अरेंजमेंट किया जाता है बॉक्से टाइप का और इसमें हम लोग सिंपली उसको रख देते हैं बहुत दिनों तक। तो अगर मान लीजिए वो क्या होगा, फिर वो कुछ दिनों के बाद वो न्यूट्रिएंट्स में चेंज आपका हो जाएगा। तो ये जो है एक तरीके से मैन्योर की तरह काम करते हैं, यानी कि ये एक तरीके से खाद की तरह काम करते हैं प्लांट्स के लिए। तो इसमें बहुत सारे चीज़ रखे जा सकते हैं, जैसे घरों के जो किचन के भी जो वेस्ट रहते हैं तो उनको सिंपली हम लोग एक इस टाइप का अरेंजमेंट आपका रहता है कि जिसमें हम लोग यहाँ पे उसको छोड़ देते हैं बहुत दिनों तक। तो अब इसमें क्या होता है आपका कि ये फिर मैन्योर्स में ये चेंज हो जाएंगे, इसके अंदर में न्यूट्रिएंट्स की इनरिचमेंट हो जाती है जो कि प्लांट्स के ग्रोथ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं ये। तो ये आपका सबसे एक बेस्ट मेथड आपका हो सकता है बेस्ट डिस्पोजल का, क्योंकि ये जो है जो अनसेफ जो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट होता है तो उनको ये सेफ कंपोस्ट में ये सिंपली बदल देते हैं, जो कि ये उपज बढ़ाने में भी मदद करती है। तो कंपोस्टिंग देखिए ये आपका सिंपली होता है ऑर्गेनिक फार्म में भी इसकी यूज़ की जाती है, जिसमें कि जो ऑर्गेनिक मटेरियल जो रहते हैं तो इनको एक जगह पे हम लोग कहीं पर रख देते हैं और साथ में इनको जो है मतलब कि एक दो तीन महीने तक या फिर और भी इससे ज़्यादा समय तक इनको एक जगह पे छोड़ दी जाती है और इसको फिर डिकम्पोजिशन होने का इंतज़ार किया जाता है। तो डिकम्पोजिशन होता है यहाँ पे जो भी माइक्रोब जो रहता है तो उनके द्वारा ये होती है और फिर बाद में ये बदल जाते हैं आपके जो न्यूट्रिएंट्स रिच यानी कि मैन्योर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब देखिए ये इसका एक एडवांटेज तो है ही कि ये जो है आपका जो जो अनसेफ ऑर्गेनिक प्रोडक्ट होता है तो उनको सेफ ऑर्गेनिक प्रोडक्ट में बदल देता है, लेकिन ये जो प्रोसेस आपका ये काफ़ी स्लो प्रोसेस होती है, क्योंकि इसमें मैन्योर्स में कन्वर्ट होने के लिए एक लंबा समय, इस लंबा समय की रिक्वायरमेंट होती है और साथ में ये लॉट्स ऑफ स्पेस एरिया को भी ये कवर करती है।
हालांकि अगर डिस्पोजल की बात करें तो उस यहाँ पे ये आपका एक अच्छा तरीका है कंपोस्टिंग का। फिर अगला देखिए, दूसरा अगला मेथड आपका है that is waste to energy, यानी कि इसमें जो है हम लोग एनर्जी का रिकवरी करते हैं हम लोग। तो इस प्रोसेस में देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जो नॉन रिसाइकलेबल जो वेस्ट होते हैं, यानी कि जो भी वेस्ट आइटम ऐसे होंगे कि जिनको हम लोग रिसाइकल नहीं कर सकते, तो इनको जो है हम लोग हीट में कन्वर्ट कर देते हैं या फिर इलेक्ट्रिसिटी में, या फिर इनसे भी हम लोग फ्यूल जनरेट कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस आपका होता है that is waste to energy में। तो ये इस टाइप का जो सोर्स जो रहता है आपके एनर्जी का, तो ये आपका एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी के एग्जाम्पल आपके हो जाते हैं। जैसे जो नॉन रिसाइकलेबल जो वेस्ट आपके रहते हैं तो इनको हम लोग बार बार यूज़ कर सकते हैं हम लोग, इनसे फिर हम लोग एनर्जी की जो है क्रिएट कर सकते हैं हम लोग। और इनसे देखिए जो कार्बन का जो एमिशंस रहता है तो उसको भी रिड्यूस करने में ये आपका मदद करता है, क्योंकि ये आपका क्या है कि एनर्जी के जो जो रिक्वायरमेंट जो आपके रहती है यहाँ पे फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से, तो वो उसकी ये रिक्वायरमेंट को मीट करती है। फिर अगला देखिए जो प्रोसेस है वो है रिकवरी और रिसाइकलिंग का। तो देखिए रिकवरी में आपका क्या होता है यहाँ पे कि ये सिंपली आपका एक प्रोसेस है जिसमें कि जितने भी यूज़फुल डिस्कार्डेड आइटम जो होते हैं तो इसको हम लोग फिर नेक्स्ट स्पेसिफिक यूज़ के लिए हम लोग कर सकते हैं। मान लीजिए कोई चीज़ है जो कि उसको डिस्कार्ड कर दी गया है, उसका यूजेज नहीं हो रही है, लेकिन उसको हम लोग फिर से नेक्स्ट यूज़ के लिए हम लोग कर सकते हैं। तो ये होता है रिकवरी प्रोसेस में। तो देखिए ये जो डिस्कार्डेड आइटम जो रहते हैं तो इनको फिर से इसमें प्रोसेस किया जाता है ताकि इनसे हम लोग एक्सट्रैक्ट कर सके या फिर वो सारे मटेरियल्स को हम लोग रिकवर कर सकते हैं। और जो भी रिसोर्सेज रहते हैं आपके इसमें, जैसे कि मान लीजिए इससे जो एक्सट्रैक्ट किया जाता है तो इसको फिर हम लोग एनर्जी में हम लोग इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। एनर्जी यहाँ पे देखिए जो वो क्या क्या यूजेज में लाए जा सकते हैं, जैसे कि आपका हीट में बदल जा सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में या फिर फ्यूल में। तो ये आपका होता है रिकवरी प्रोसेस में। और वहीं देखिए जो रिसाइकलिंग का जो प्रोसेस है तो ये आपका प्रोसेस होता है कि जिसमें कि जो वेस्ट प्रोडक्ट जो रहते हैं, जो भी वेस्ट प्रोडक्ट है तो उसको हम लोग कन्वर्ट कर देते हैं नए प्रोडक्ट में। अब इनसे क्या होगा यहाँ पे कि जैसे जो एनर्जी का जो यूजेज है और जो कंजप्शन होंगे, जो फ्रेश रॉ मटेरियल जो रिक्वायरमेंट होती है तो उसको ये कम करेगा। तो यहाँ पे सिंपली है कि हम लोग रिसाइकल करेंगे, यानी कि जो ओल्ड वन जो प्रोडक्ट है जो कि पहले उसको डिस्कार्ड कर दी गया है तो उसको हम लोग फिर से नए प्रोडक्ट में उसी को हम लोग कन्वर्ट कर देंगे। तो इनसे जो फ्रेश रॉ मटेरियल की जो रिक्वायरमेंट होती है तो वो इसमें बचत होगी। अब देखिए आइडिया जो रहता है आपका रिसाइकलिंग के बिहाइंड में, तो ये मतलब रहता है कि यहाँ पे हम लोग जो है एनर्जी को रिड्यूस करेंगे और साथ में जो लैंडफिल की जो वॉल्यूम होती है तो उसको भी रिड्यूस कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो सेम जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसी को हम लोग फिर से यूज़ में ला रहे हैं। और इसके चलते मान लीजिए अगर लैंडफिल में अगर वॉल्यूम अगर उसमें कम कर रही है तो आप जानते हैं कि लैंडफिल के चलते जैसे एयर पोल्यूशन और वाटर पोल्यूशन आपके अराइज होता है तो उसमें भी आपका ये कम होगा। और इसके साथ साथ में जो ग्रीन हाउस गैस की जो एमिशंस होती है तो उसको भी ये कम करेगा। और साथ साथ में नेचुरल रिसोर्सेज जो फ्यूचर के लिए जो यूजेस के लिए जो नीड होती है हमारे, तो उनको भी ये कम करेगा। तो इस तरीके से रिकवरी का और रिसाइकलिंग का तो ये एक बेस्ट मेथड आपका हो सकता है यहाँ पे। और इसके अलावा देखिए जो छठा आपका यहाँ पे है सबसे बेस्ट तरीका है कि हम जो है कचरा मतलब कि उसको हम करें, कचरा ज़्यादा करें ही ना, यानी कि हम जो है वेस्ट को ज़्यादा प्रोड्यूस ही ना करें, यानी कि हम वेस्ट को मिनिमाइज हम लोग करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये सबसे बेस्ट तरीका आपका है।
और ये जो है आपका सबसे मोस्ट और ईजियर मेथड है waste management का, कि हम अगर जैसे अगर वेस्ट का क्रिएशन करना ही अगर हम कम कर देंगे तो इससे क्या है कि जो मटेरियल जाते हैं लैंडफिल्स में तो वहाँ पे जो वॉल्यूम जो रहेगी तो उसकी कम होगी, यानी कि ये रिड्यूस हो जाएगा उनकी अमाउंट में। तो अगर रिड्यूस हो जाएगा तो इसके चलते जो भी समस्या होती है एनवायरनमेंट को जो नुकसान पहुँचती है तो वो इतना नहीं होगा इसके चलते। तो इसके चलते देखिए क्या होता है यहाँ पे कि क्या होगा यहाँ पे कि और भी और भी मान लीजिए कि जो रिसोर्सेस होंगे, जो रिक्वायरमेंट जिनको होगी, जो पर्सनस को नीड होगी, तो वो ज़्यादा उसका यूज कर सकते हैं और भी लोगों का, क्योंकि हम लोग अननेसेसरली जो चीज़ हम लोग कंज्यूम करते हैं या फिर जो है जनरेट करते हैं हम लोग, तो इनसे जो बाकी चीज़ों जिनको नीड रहती है, बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, तो उनकी जो है कमी होने से भी बचेगी। तो ये आपका एक बेस्ट तरीका हो सकता है। अब देखिए जो वेस्ट रिडक्शन जो किया जा सकता है आपका यहाँ पे, तो ये आपका जैसे कि अगर हम लोग ओल्ड मटेरियल को रिसाइकल कर ले, जैसे कि आपका जार हो गया, बैग हो गया, या फिर जो रिपेयरिंग जो ब्रोकन आइटम्स आपके रहते हैं, तो इनको हम नए लेने की जगह पे इसको हम लोग फिर से उनको यूज़ कर सकते हैं रिपेयर करके। और साथ साथ में अब जैसे हम लोग जो डिस्पोजेबल आइटम्स आपके होते हैं, जैसे plastic bag, reuse second hand जो कि आपके प्रोडक्ट आपके रहते हैं, तो इसका हम लोग डिस्पोजल करने से बचा सकते हैं हम लोग, यानी कि इसका हम लोग नए नए फिर से हम लोग जो है सेकेंड हैंड आइटम्स को हम लोग बाई करके यूज कर सकते हैं हम लोग। और अगर हम लोग इसको बाई करेंगे इन सारे आइटम्स को, तो ये मान लीजिए कि ये लेस डिजाइनिंग भी इनमें लगेगा आपका। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे जितने भी मेथड हमने आपके लिए डिस्कस किया हुआ है, तो उसमें से एक आपका सबसे बेस्ट है रिसाइकलिंग का और दूसरा है कंपोस्टिंग का। तो ये बेस्ट मेथड हो सकते हैं waste management का। और साथ में हम यहाँ पे जो है अवॉइडेंस करेंगे, यानी कि वेस्ट को मिनिमाइज कर सकते हैं, जितना से ज़्यादा अधिक कर सकते हैं, तो ये सबसे बेस्ट तरीका आपके हैं। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस RRB NTPC के एग्जामिनेशन में आपके पूछे गए थे। तो क्वेश्चन यहाँ पे देखिए आपको दिया हुआ है कि the process of converting the wet waste into manure is called. तो जो वेट वेस्ट को यदि हम मैन्योर में कन्वर्ट करते हैं हम लोग, तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? तो ये चीज़ मैंने आपको बताया था, जो कंपोस्टिंग जो प्रोसेस आपका है, तो इसमें जितने भी वेस्ट आपके रहते हैं तो मोस्टली वो वेट ही रहते हैं, यानी कि भीगे हुए रहते हैं। तो इसको हम लोग एक लंबे समय तक के लिए उसको छोड़ देते हैं ऐसे ही, तो वो जो है फिर बाद में मैन्योर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये आपका तरीका होता है कंपोस्टिंग में। तो ऑप्शन फोर जो आपका ये करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। फिर अगला देखिए कि which of the following is not regarded as a helpful to compost. तो कंपोस्ट के लिए इनमें से कौन सा जो है कि ये हेल्पफुल नहीं माना जाता है इनको। तो देखिए एग्जांपल आपका दिया हुआ है egg shells, sawdust, tea bones bags दिया आपका इसमें, और फिश बोन्स आपका दिया हुआ है। तो इसमें से देखिए जो ऑप्शन डी आपका दिया हुआ है, जैसे फिश जो बोन्स होते हैं इसके, तो ये जो है कंपोस्ट के मामले में ये उतने ज़्यादा रिगार्ड नहीं किया जाता, यानी कि हेल्पफुल नहीं होते हैं। क्योंकि देखिए ये सारे जो आइटम्स आपके हैं, जैसे कि आपका फूड आइटम्स में जैसे फूड वेस्ट के बाद बात करते हैं, जैसे मीट हो गया, फिश के जो बोन्स आपके रहते हैं, तो ये जो है कंपोस्ट नहीं किया जा सकता है इनको, क्योंकि ये मटेरियल्स अगर आप लोग जो है इसमें अगर डालते हैं, अगर डाल देते हैं कंपोस्ट में, अगर आप लोग रखते हैं इसको साथ में, तो ये फिर बाद में रेंसिड हो सकते हैं ये, और इनसे जो है बहुत ही गंदा स्मेल आएगा और खुशबू भी जो है उतनी अच्छी नहीं आएगी, मतलब कि इसमें आपका एक तरीके से कहिए कि बदबू आएगी। और इसके साथ में ये अगर मान लीजिए स्मेल अगर बेकार आएगा तो ये जो है इंसेक्ट को या फिर जो रोडेंट्स जो होते हैं या फिर अनवांटेड जो एनिमल्स है तो वो इनको जो है अट्रैक्ट कर सकते हैं और इसके चलते वो कचड़े को इधर उधर वो फैला सकते हैं। तो इसमें से जो आपका फिश बोन्स है तो ये जो है हेल्पफुल नहीं माना जाता है कंपोस्ट के लिए। तो देखिए कंपोस्ट में ऐसा नहीं है कि कुछ भी आप मटेरियल्स को ला के आप रख डाल दीजिए उसमें, सभी जो है मैन्योर में कन्वर्ट नहीं होते हैं। तो वो चीज़ का चयन करनी पड़ती है कि क्या क्या जो है हेल्पफुल होते हैं कंपोस्टिंग के लिए। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें आपका दिया हुआ है कि the process of burning of municipal solid waste at high temperature is called. तो जिसमें कि हम लोग म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट को बर्न करते हैं हाई टेम्परेचर पे, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो आपको मैंने बताया था कि जो इंसिनरेशन जो प्रोसेस आपका, या फिर इसको हम लोग जैसे दूसरा कंबशन प्रोसेस बोलते हैं हम लोग, तो इसमें जो है जो भी वेस्ट रहता है तो उसको हम लोग हाई टेम्परेचर पे बर्निंग करते हैं। तो ऑप्शन ए जो है आपका ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, दैट इज़ ऑप्शन इंसिनरेशन. फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि which of the following is a biodegradable waste. तो कौन सा इसमें से बायोडिग्रेडेबल वेस्ट आपका है? तो देखिए बायोडिग्रेडेबल वेस्ट वो होते हैं कि जो कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के द्वारा, यानी कि जो माइक्रोब्स होते हैं तो वो जो है उसको डिग्रेड कर सकते हैं एक पीरियड टाइम के समय में। तो इसमें एग्जाम्पल आपका दिया हुआ जैसे पॉलीथीन बैग्स है, सिंथेटिक फाइबर है, फूड वेस्ट है या फिर प्लास्टिक है। तो देखिए जो फूड वेस्ट जो भी रहते हैं आपके, तो आप देखते होंगे कि कुछ दिन के बाद ये जो है बायोडिग्रेड हो जाते हैं ये। तो ये होता है आपके जो ऑर्गेनिज्म, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं तो उनके द्वारा ये जो है सारे के सारे डिकम्पोज हो जाते हैं ये। तो ऑप्शन सी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बाकी जो पॉलीथीन बैग्स है, सिंथेटिक फाइबर आपका प्लास्टिक है, तो ये नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट के कैटेगरी के अंदर में आते हैं, जो कि इनका डिकम्पोजिशन बहुत ही स्लो होती है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि in which method of disposal of municipal solid waste the waste is dumped in the soil. तो कौन सा वो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट का डिस्पोजल का एक मेथड है कि जिसमें कि जो वेस्ट को हम लोग सॉइल में डंपिंग कर देते हैं डायरेक्टली। तो ये आपका होता है दैट is land filling में। आपने देखा था कि जो कोई भी मान लीजिए एक ऐसा जगह पे वहाँ पे जैसे सेलेक्ट की जाती है कि जहाँ पे मतलब कि लोकेशन से दूर हो, जो सिटी हो या फिर जो जहाँ पे लोग रहते हैं वो उनसे दूर रहता हो, और वो जो आपका एक ऐसा जगह रहता है कि जहाँ पे हम लोग इस तरीके से रख सकते हैं जो लैंड यूज़ ज़्यादा में नहीं आती होगी, तो वहाँ पे सारे वेस्ट को डंप कर दिया जाता है। तो ये आपका होता है दैट इज़ लैंड फिलिंग में। तो ऑप्शन सी जो आपका ये करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और यहाँ पे देखिए जो आपका एनवायरनमेंट का जो पूरा पोर्शन था आपका, तो हमने पूरा ख़त्म कर दिया है इसका। और इसका पीडीएफ भी जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप लोग इसको आप लोग बाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए यदि आप लोग अच्छे से आपने देखा होगा एनवायरनमेंट का, तो आपका जो है एनवायरनमेंट से अगर क्वेश्चन कोई भी अगर आता है तो आप लोग उसको ईजिली कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें जो है लगभग पूरे कॉन्सेप्ट को इंक्लूड किया हुआ है और साथ में क्वेश्चंस भी हमने आपको कराते चले हैं। तो इस तरीके से अगर आप लोग पढ़ते हैं जो तरीके से हम आपको बता रहे हैं, तो आप लोग बिल्कुल श्योर रहिए कि आपका एग्जाम में अच्छा नंबर आएगा। और खासकर जो जनरल स्टडी का जो पोर्शन आपका है तो इसमें आप लोग आप लोग काफ़ी अच्छा कर सकते हैं यदि आप लोग इस तरीके से आप लोग पढ़ते हैं तो। बाकी आप लोग अपने तरीके से भी पढ़ते रहिए और क्वेश्चन प्रैक्टिस आप लोग करते रहिए। और आगे का भी सेशन जो आपका इसी तरीके से चलता रहेगा। तो फिर मिलेंगे आपसे फिर नेक्स्ट सब्जेक्ट में, तब तक के लिए बाय।